हेलो प्यारे बच्चों, welcome again to Physics Solution Point. मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन की बात कर रहे थे और उसमें बच्चों ऑलमोस्ट हम लोगों ने पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लिया था। बच्चों, इस चैप्टर का लास्ट एक्सरसाइज जिसमें कुछ अच्छे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, उसको आज हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। ओके, तो बिना लेट करते हुए कंटिन्यू करते हैं एक्सरसाइज से। बच्चों, पहला क्वेश्चन इसमें आप देखिए, पहला क्वेश्चन कह रहा है a ship of mass three into ten to the power seven K G initially at rest is pulled by a force. कोई फोर्स से बच्चों इसको पुल किया गया है और फोर्स की वैल्यू यहाँ पर बताई गई फाइव इंटू टेन की power four newton. Okay, through a distance three metre, एक थ्री मीटर का डिस्टेंस इसको पुल किया गया है। Assuming that resistance due to water is negligible, the speed of ship. बच्चों यहाँ पर एक सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन की बात हम करेंगे। सलूशन देखिए, कोई शिप है, पानी वाली जहाज है, ये रहा ship, this is the ship. Okay, यहाँ पर बच्चों कोई फोर्स लगा के इसको पुल किया जा रहा, खींचा जा रहा है ऐसे। जब फोर्स लगा के इसको खींचा गया है तो इसकी शुरुआती वेलोसिटी बोल रहा है जीरो था, रेस्ट में था, और ये ऑब्वियस सी बात है जब फोर्स लगाया जाएगा, वाटर कोई रेजिस्टेंस लगा नहीं रहा है तो एक्सीलेटेड मोशन करेगा, और एक्सीलेटेड मोशन करेगा तो लोकेशन मान लिया ये था पहले, और अब जो नया लोकेशन हुआ इस शिप का उसको बच्चों मैंने एज्यूम कर लिया कि नया लोकेशन इसका बी हो गया। ओके, ऐसे यहाँ पे बच्चों ऑब्वियस सी बात है कोई वेलोसिटी इसने गेन कर लिया होगा, चलो कुछ ना कुछ होगा ही। हमसे कहा गया सर बताइए स्पीड कितना गेन कर लेगा, नया स्पीड इसका क्या होगा, वी की वैल्यू पता करनी है। और ये जो डिस्टेंस है और बी के बीच का दिया गया है बच्चों, यहाँ से यहाँ तक का जो मोशन हुआ ये से बी तक का, इस डिस्टेंस को उन्होंने दे दिया है, कितना दे दिया है, this is three metre, this is three metre. Okay, और मास दिया गया है शिप का, फोर्स दिया गया है, तो बच्चों फोर्स और मास के हेल्प से हम लोग एक्सीलेशन निकाल लेंगे। कांस्टेंट फोर्स लग रहा है, सिंपल सा इक्वेशन लगाएंगे F equal to M A. यहाँ पर बच्चों ए की वैल्यू हो जाएगी एफ डिवाइडेड बाई एम। जो फोर्स यहाँ एग्जर्ट किया गया, जो फोर्स बच्चों लगाया गया है, उस फोर्स की वैल्यू यहाँ के अंदर दिया गया है इस क्वेश्चन में फाइव इंटू टेन की power four. Okay, this is five into ten to the power four, और मास यहाँ के अंदर जो है बेटा वो है थ्री इंटू टेन की पावर सेवन के जी।
Three into ten to the power seven K G, ये मास हो गया और इतना न्यूटन फोर्स है। तो बच्चों एक्सीलरेशन जो गेन करेगा <clears throat> शिप वो क्या हो जाएगा, five by three multiplied by ten की पावर माइनस ऑफ थ्री, इतना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये एक्सीलरेशन होगा जो शिप के द्वारा गेन किया जाएगा। ओके, इसी क्योंकि फोर्स कांस्टेंट है, मास बदल नहीं रहा है, तो बच्चों एक्सीलरेशन भी कांस्टेंट होगा। इसी एक्सीलरेशन से ये शिप पॉइंट ए से बी तक जाएगा और यहाँ पर बच्चों जो वेलोसिटी गेन करेगा वो कितना होगा हमसे पूछा गया है। तो यहाँ गैलीलियो जी का इक्वेशन एप्लीकेबल होगा, हम लोग लगा देते हैं V square equal to U square plus two A S. V square I don't know, U square means zero, क्योंकि इनिशियल स्पीड क्या था जीरो। टू टाइम्स ऑफ ए, ए के जगह पर हो गया बच्चों five by three multiplied by ten की पावर माइनस थ्री, और यहाँ पर एस की वैल्यू जो है वो थ्री है, मल्टीप्लाइड बाई थ्री। बच्चों इसी को सॉल्व करके यहाँ आंसर निकाल लेना है, देखते हैं क्या आएगा। ये वाला थ्री यहाँ से कैंसिल आउट हो रहा है, वी स्क्वायर की वैल्यू बच्चों यहाँ के अंदर हो जाएगा, ये टेन हो गया, यानी टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई होगा टेन तो आ जाएगा टेन की पावर माइनस टू। तो v की वैल्यू बच्चों आ जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर टेन की पावर माइनस टू यानी टेन की पावर माइनस वन, जो कि होगा point one, point one metre per second की स्पीड ये गेन कर लेगा बच्चों। तो ऑप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं देखूं तो बच्चों यहाँ पर जो करेक्ट चॉइस हमें दिख रहा है वो हो जाएगा option C. Okay, correct choice that we will consider here, this will be option C. Okay, चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन। We have question number two. Question number two says, क्या कह रहा बच्चों, a vessel containing water is given a constant acceleration a towards right. एक वेसल है, एक बर्तन है, एक कंटेनर है बच्चों, उसके अंदर क्या भरा हुआ, वाटर। ओके, उसको एक एक्सीलरेटेड मोशन कराया गया है और एक्सीलरेटेड मोशन जो कराया गया है किधर को कराया गया है, यहाँ पर राइट साइड को कराया गया है, along a straight line horizontal path में कराया गया। Which of the following diagram represents the surface of the liquid. मेरे प्यारे बच्चों सिंपल सा एक क्वेश्चन इस तरह का कोई एक कंटेनर है लाइक this, यहाँ पर इसके अंदर वाटर भरा हुआ है, वाटर भरा हुआ है या कोई सा लिक्विड हो सकता है, ये देखिए ऐसे भरा हुआ है। अगर ये कंटेनर रेस्ट में रहे तो वाटर का प्रोफाइल बिल्कुल ऐसे होगा जैसे आपको मैं दिखा रहा हूं, ठीक। लेकिन जैसे ही बच्चों ये मोशन करना शुरू करेगा, एक्सीलरेटेड मोशन, जब इसमें एक्सीलरेटेड मोशन होगा तो ये जो कंटेनर है ना बच्चों, ये एक एक्सीलरेटेड फ्रेम हो जाएगा, यानी नॉन इनर्शियल फ्रेम हो जाएगा।
ठीक है। यहाँ के अंदर ये कंटेनर हमारा एक एक्सीलरेटेड फ्रेम हो जाएगा और एक्सीलरेटेड फ्रेम अगर ये हो गया तो इसके अंदर जो वाटर भरा हुआ है, जो लिक्विड भरा हुआ है, उसके मॉलिक्यूल पर अपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से क्या लगना शुरू होगा, स्यूडो फोर्स। और स्यूडो फोर्स की वजह से इधर के वाटर मॉलिक्यूल इधर की ओर आने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में वाटर मॉलिक्यूल का लेवल उठ जाएगा ऐसे, और राइट साइड में बच्चों यहाँ डिक्लाइन कर जाएगा। यहाँ पर जो वाटर का प्रोफाइल होगा फाइनली वो कुछ इस तरह से होगा जैसे मैंने आपको दिखाया, क्योंकि यहाँ पर स्यूडो फोर्स लगेगा वाटर के ऊपर और वाटर मॉलिक्यूल के ऊपर स्यूडो फोर्स लगने की वजह से वाटर मॉलिक्यूल बच्चों बैक साइड में जाकर, अ, प्रेशराइज करेंगे बैक साइड में, और यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल की संख्या, वाटर मॉलिक्यूल का नंबर ज़्यादा हो जाएगा और यहाँ पे प्रोफाइल देखने में कुछ इस तरह का प्रतीत होगा। तो ऑप्शन पे अगर जाएं बच्चों, यहाँ तीन डायग्राम उन्होंने हमको बना के दे रखे हैं, यहाँ one two three four A B C D. यहाँ पर जो डायग्राम बी है वही यहाँ करेक्ट होगा और ऑप्शन बी भी यहाँ करेक्ट होगा। ऑप्शन बी में डायग्राम बी को बताया गया है, यानी करेक्ट चॉइस जो हम लोग बच्चों यहाँ पर लेंगे वो हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, ये था बच्चों सोल्यूशन क्वेश्चन नंबर टू के लिए। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे। Now we have question number three. देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री सेज क्या कह रहा है, A car is moving in a circular horizontal track of radius 10 meter with constant speed 10 meter per second. Okay. A plumb bob is suspended from the roof of the car by a light rigid rod. Okay. The angle made by the rod with the vertical. बच्चों कोई कार है वो सर्कुलर ट्रैक पे चल रहा है, यानी सर्कुलर मोशन कर रहा है, उसके रूफ से एक कोई पेंडुलम टाइप कोई प्लम बॉब है बच्चों, उसको लटकाया गया है किसी एक रॉड के जरिए। तो यहाँ पर होगा क्या, देखो ये क्वेश्चन नंबर मैं बात कर रहा हूं बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए, इसका सोल्यूशन हम लोग देख रहे हैं। देखिए ये मान लीजिए कार है, ये कार है, ये इसका रूफ है, छत है ऐसे। बच्चों ये कार किसी सर्कुलर पाथ पे जा रहा है। अब सर्कुलर पाथ पूरा मैं दिखा नहीं रहा हूं, मान लिया जब ये सर्कुलर पाथ पे चलेगा तो इसके ऊपर सेंट्रीपेटल एक्सीलरेशन सेंटर की ओर लगा होगा, तो इसके अंदर जो प्लम बॉब ऐसे लटका हुआ है, पेंडुलम टाइप समझिए, उसके ऊपर क्या लगेगा, कार के रेस्पेक्ट में इसके ऊपर बच्चों स्यूडो फोर्स लगेगा, ठीक है। और स्यूडो फोर्स लगने की वजह से, स्यूडो फोर्स लगने की वजह से ये जो हमारे पास रॉड ऐसे था वो ऐसे हो जाएगा, इस तरह से सिचुएशन बनेगा समव्हाट लाइक this ऐसे।
ऐसे। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे अच्छे बच्चों, मेरे सच्चे बच्चों, मेरे बहादुर बच्चों, यहाँ इस तरह के ओरिएंटेशन में जो यहाँ हुआ करता था, जब ये, अ, सर्कुलर मोशन करेगा तो कार के ऊपर सेंट्रीपेटल एक्सीलरेशन लगेगा, और सेंट्रीपेटल एक्सीलरेशन अगर लगेगा बच्चों तो जिधर सेंट्रीपेटल एक्सीलरेशन लगेगा, अब ये सी बात है सेंटर की ओर लगेगा, उसके अपोजिट इसके ऊपर क्या लग जाएगा, स्यूडो फोर्स। और स्यूडो फोर्स की वजह से बच्चों यहाँ पर इसका मास अगर यम है और <clears throat> ए सी यहाँ कार का एक्सीलरेशन था, सो तो pseudo force M into A C के बराबर हो जाएगा। बेटा यहाँ पर कहीं ना कहीं आके इक्विलिब्रियम का ये कंडीशन बना रहा होगा। हमसे ये पूछा गया है कि बताइए angle made by rod with the vertical, vertical से कितना एंगल बनाएगा, वर्टिकल से कितना एंगल है, थीटा पूछा गया है। बच्चों अलग से इस डायग्राम को मैं यहाँ बना के दिखाता हूँ। ये कार की छत थी, ये वर्टिकल लाइन है, जो प्लम्बाब पहले यहाँ हुआ करता था वो यहाँ आ गया है और कहीं ना कहीं से इक्विलिब्रियम बना हुआ है, एम जी फोर्स डाउनवर्ड और बच्चों टेंशन फोर्स यहाँ पर स्ट्रिंग में ऐसे टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स लगा, समव्हाट लाइक this, okay. यहाँ पर कार के रेस्पेक्ट में इसके ऊपर बच्चों एक स्यूडो फोर्स लग रहा है जो कि एम इंटू ए के बराबर हुआ। ये तीनों फोर्स कहीं ना कहीं एक दूसरे को बैलेंस कर रहे होंगे। यहाँ पर एंगल मैंने मान लिया थीटा है, ओके। चलिए कंपोनेंट लेते हैं। मेरे प्यारे बच्चों सब लोग ध्यान से देखो, यहाँ पर टेंशन फोर्स का एक कंपोनेंट इधर, टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स जो, आ, प्लम्बाब पे लग रहा है, और एक कंपोनेंट इधर। अगर ये थीटा तो यहाँ भी थीटा होगा, तो ये वाला कंपोनेंट जो बच्चों निकल के आएगा ये हो जाएगा टी कॉस थीटा, और इधर वाला जो कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल वाला होगा इसको बच्चों अगर मैं दिखाऊं तो ये हो जाएगा टी साइन थीटा। अब देखिए T cos theta M G को बैलेंस कर देगा और T sine theta M A को एम ए सी कर लीजिए, इसको बैलेंस कर लेगा। तो इक्विलिब्रियम के कंडीशन में बच्चों क्या होगा, T sine theta this will be balanced by M into A C, pseudo force, okay. यहां पर बच्चों एम इंटू ए सी और यहां पर बेटा T cos theta this will be balanced by M G, M G, ऐसे हो गया। मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दूं, वन बाई टू कर दूं, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा T sine theta upon T cos theta. That means we will get here tan theta, this tan theta will be equal to A C divided by G, okay. A C can be written here V square divided by R, centripetal acceleration के बराबर ये है, और यहाँ ऑलरेडी डिनोमिनेटर में बच्चों जी पहले से मौजूद है, तो tan theta की वैल्यू आ गया बच्चों V square divided by R into G, okay.
यहाँ पे क्वेश्चन पे एक बार जाते हैं, देखते हैं स्पीड क्या दिया है, 10 मीटर पर सेकेंड, और रेडियस जिस रेडियस के ऊपर, जिस सर्कल के ऊपर चल रहा है वो रेडियस 10 मीटर का है। तो यहाँ पर बहुत सामान्य सी बात आ गई, tan theta will be equal to 10 का square divided by 10 into 10। Velocity या स्पीड कह लीजिए 10 मीटर पर सेकेंड था और रेडियस भी 10 था, जी की वैल्यू भी 10 हो गया। सॉल्व करेंगे बच्चों 1 आ गया। अगर tan theta 1 आया it means theta की वैल्यू क्या हो जाएगी, 45 डिग्री। तो यहाँ के लिए आंसर होगा 45 डिग्री। और ऑप्शन से अगर मैं मैच कराऊं इसको तो बच्चों करेक्ट मैचिंग जो हो रहा है वो है option C. Okay, correct matching यहाँ के अंदर बच्चों जो हो रहा है this is option C. Okay बच्चों, this is the solution for the question number 3। Now let's enjoy question number next. Now we have question number 4. Question number 4 says three weights W1, W2 and W3 are connected to identical spring suspended from the rigid rod. Okay, यहाँ पर बच्चों एक कोई रिजिड रॉड है ऐसे, इससे तीन आइडेंटिकल स्प्रिंग हैं। आइडेंटिकल का मतलब लेंथ सेम होगा, क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम होगा, एवरीथिंग will be same. यहाँ पर बच्चों ऐसे इनका लेवल भी हॉरिजॉन्टल में सेम रहा होगा। यहाँ से जो लटकाए गए वेट हैं, यहाँ पर बच्चों कुछ भार लटकाया गया, कुछ वेट यहाँ ऐसे, कुछ मास ऐसे, कोई ब्लॉक ऐसे लटकाया गया होगा। कोई इसमें कम है कोई ज़्यादा है बच्चों, इक्वल नहीं है। वेट्स जो हैं वो इक्वल नहीं है, उनकी value W one, W two, W three दिया गया है। यानी यहाँ पर एम इंटू जी निकालेंगे तो उसका वैल्यू डब्ल्यू वन है, यहाँ एम इंटू जी निकालेंगे तो क्वेश्चन के अनुसार वो डब्ल्यू टू है, और बच्चों यहाँ एम इंटू जी निकालेंगे तो क्वेश्चन के अनुसार ये डब्ल्यू थ्री है। Mass M one, M two, M three मैं मान लेता हूँ ऐसे। बच्चों फिर कह रहा है the assembly of rod and the weights falls freely. ये पूरा का पूरा सिस्टम छोड़ दिया गया, पूरा का पूरा सिस्टम ऐसे जा रहा फ्रीली। और फ्रीली अगर जाने की बात कहा गया तो एक्सीलरेशन जो रिजल्टेंट होगा पूरे सिस्टम का, अगर फ्री फॉल मोशन कर रहा है तो ये मोशन अंडर ग्रेविटी हो गया, यानी रिजल्टेंट एक्सीलरेशन जो इसका होगा ये मोशन अंडर ग्रेविटी कर रहा है, इसलिए क्या हो गया जी। अब बच्चों हमसे कहा गया है कि बताइए position of weights from the rod are. Rod से अगर पोजीशन मेजर किया जाए कि वेट्स का पोजीशन क्या होगा तो वो कैसा होगा, कौन यहाँ ज़्यादा आगे होगा कौन पीछे होगा, इस तरह का क्वेश्चन किया गया है। तो बच्चों इन फैक्ट यहाँ क्या होगा ना, स्प्रिंग में एक्सटेंशन होगा ही नहीं। उसका रीजन क्या है, देखो अगर मैं यहाँ मान लेता हूँ थोड़े समय के लिए स्प्रिंग फोर्स एफ एस है, और यहाँ पर बच्चों डब्ल्यू वन वेट है। तो अगर इसके ऊपर मैं रूल लगाऊं किसी के ऊपर, मान लो इसके ऊपर पहले वाले के ऊपर मैं लगा रहा हूँ, तो मेरे पास क्या होगा बच्चों, F net equal to M. ये एक सॉल्व करके आपको दिखा रहा हूँ। एफ नेट का मतलब बच्चों यहाँ पर हो जाएगा W N minus of F S equal to, यहाँ के अंदर बेटा ये मेरे पास हो जाएगा एम, एम वन इंटू क्या हो जाएगा, एम वन इंटू यहाँ के अंदर हो जाएगा जी। कितने एक्सीलेशन से जा रहा है जी। और डब्ल्यू वन जिसको मैंने कहा है, इनफैक्ट ये डब्ल्यू वन हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास है बेटा M one into G. W one का मतलब क्या हुआ, एम वन इंटू जी, यहाँ के लिए, यहाँ के लिए एम टू इंटू जी। तो यहाँ पर अगर मैं निकालूं स्प्रिंग फोर्स तो जीरो आ गया बेटा, इसका मतलब स्प्रिंग फोर्स होगा ही नहीं, क्योंकि एक्सटेंशन होगा ही नहीं, पूरा सिस्टम अंडर ग्रेविटी मोशन कर रहा। हाँ, ये रेस्ट में रहता, केवल इन भार को, इन मोशन, इन, अ, वेट्स को हम छोड़ देते तो जो ज़्यादा वेट होता वो ज़्यादा एक्सटेंशन कराता, जो कम होता वो कम कराता। लेकिन क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम रॉड सहित पूरा सिस्टम फ्रीली मोशन कर रहा है, इसलिए बच्चों यहाँ स्प्रिंग में एक्सटेंशन होगा ही नहीं, स्प्रिंग फोर्स डेवलप होगा ही नहीं। समझ में आ रहा है? इसलिए सबका पोजीशन रॉड के रेस्पेक्ट में क्या होगा, सेम होगा, सभी सेम हॉरिजॉन्टल पोजीशन में लाई करेंगे। तो बच्चों ऑप्शन में अगर जाके यहाँ देखें कि कौन सा बैलेंस, कौन सा सही हो रहा है, वो बच्चों यहाँ के अंदर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, करेक्ट मैचिंग जो यहाँ पर दिख रहा है मुझे वो बच्चों हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके बच्चों, this is the solution for the question number 4। Now let's enjoy question number next. Now we have question number 5. Question number 5 says a string of negligible mass going over a clamped pulley of mass small m. बच्चों एक स्ट्रिंग है, ये देखिए, एक क्लैम्प्ड, क्लैम्प्ड का मतलब इस क्लैंपिंग, इस क्लैम्प से, एक सपोर्ट से बच्चों ये लटका हुआ है, यहाँ फिक्स है बच्चों। ये इसके ऊपर से, पुली के ऊपर से जा रहा है स्ट्रिंग, और पुली का जो मास है that is small M. फिर क्या कह रहा है, यहाँ पे कहा गया है supports a block of mass capital M as shown in figure. String से एक मास यहाँ सपोर्टेड है that is capital M. Okay, हमसे कहा गया the force on the pulley by the clamp is given by, pulley पर क्लैंप के द्वारा कितना फोर्स यहाँ लगाया जाएगा ये हमसे पूछा गया है। बच्चों देखो, पुली पर क्लैंप के द्वारा, क्लैंप के द्वारा पुली पर जो फोर्स लगाया जाएगा उतना ही फोर्स पुली के द्वारा क्लैंप पर भी लगाया गया होगा। यहाँ पर जो ये क्लैंप है और ये पुली है, ये देखिए ये रेस्ट में है, पुली उसके ऊपर रेस्ट में है, इसका मतलब यहाँ फोर्स जो होगा वो एक्शन रिएक्शन होगा। जितना फोर्स पुली ने क्लैंप पर लगाया होगा उतना ही फोर्स क्लैंप ने पुली पर लगाया होगा। तो हम लोग यहाँ निकाल लेते हैं पुली पे लगने वाला नेट फोर्स वही क्लैंप पे लगने वाले फोर्स के बराबर होगा। समझ में आ रहा बच्चों? तो देखो यहाँ पर ये जो पुली है अगर मैं इसका एफ बी डी बनाऊं बच्चों तो पुली का जो वेट है स्मॉल एम इंटू जी, ये डाउनवर्ड काम करेगा। यहाँ देखिए ये capital M into G, capital M into G ऐसे डाउनवर्ड काम किया और उतने के बराबर यहाँ टेंशन डेवलप होगा क्योंकि कोई मोशन नहीं है, ये पूरा सिस्टम रेस्ट में है, यहाँ से ये बंधा हुआ है स्ट्रिंग। ठीक है बच्चों, तो मोशन नहीं है तो यहाँ पर नेट फोर्स जीरो लाना है, टी की value capital M into G के बराबर होगा। यहाँ से यहाँ का स्ट्रिंग सेम है और मासलेस है, तो बच्चों यहाँ पर टेंशन फोर्स के बराबर एक फोर्स पुली पर लगेगा ऐसे, तो पुली पर एक फोर्स और लग रहा है जो कि टेंशन फोर्स के बराबर है, मैं इसको टी लिख देता हूँ, जिसकी की value capital M into G के बराबर होगा। और टेंशन फोर्स जितना यहाँ है उतने ही टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स पुली पर यहाँ पर लगा होगा ऐसे। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर पुली के ऊपर एक और फोर्स जो कि टी के बराबर होगा, जो कि कैपिटल एम इंटू जी के बराबर है, ऐसे लग रहा होगा। तो मैं क्या देख रहा हूं बच्चों, पुली के ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है small M G plus capital M G, और यहाँ लेफ्टवर्ड डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है कैपिटल एम इंटू जी। तो यहाँ पर बच्चों एक पॉइंट पे अगर मैं इनको दिखाऊं तो यहाँ पर जो फोर्स लगा वो हो गया कैपिटल एम इंटू जी, और यहाँ पर जो फोर्स लगा ऐसे ये हो गया capital M plus small M into G. तो रिजल्टेंट फोर्स जो पुली पर लगेगा बच्चों वो ऐसे कहीं से जाएगा ऐसे, समव्हाट लाइक this ऐसे। ये रिजल्टेंट फोर्स हुआ, net force that is acting over the pulley. Okay, how can we calculate this sigma F? This is very easy to calculate. Sigma F will be here, square root के अंदर बेटा ये हो जाएगा capital M plus small M into G का स्क्वायर, यानी कि इसको मैं लिख सकूंगा this much का square into G square plus capital M into G का square, it means M square G square value will be here. मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर जी स्क्वायर को मैं कॉमन कर लूं और इसको स्क्वायर रूट से बाहर निकाल दूं तो मुझे क्या मिलेगा, sigma F equal to square root के अंदर हो जाएगा capital M plus of small M to the square plus capital M square and G square will be out of the square root and this will be equal to, uh, G. यहाँ जब बाहर आएगा जी हो जाएगा। तो बेटा यहाँ के लिए यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये जो फोर्स हम लोगों ने कैलकुलेट किया, this force is acting on the pulley and the question is how much force will be acted on the pulley by the clamp. The force will be action reaction. That means whatever force is act, net force acting on the pulley, which is like this, the similar amount of force will be acted over the pulley by the clamp. Okay, Clamp will push the pulley, clamp will pressurize the pulley with force this, and the pulley, uh, clamp will press, uh, clamp will, clamp will give answer of this force. इस फोर्स का बच्चों यहाँ उत्तर देगा और ये जो मेरे पास फोर्स होगा वो यहाँ पर क्लैंप पर लगने, अ, पुली पर लगने वाले फोर्स के इक्वल होगा। तो सब मिला जुला के यहाँ पर मुझे मैग्नीट्यूड निकालना था, मैंने निकाल दिया बच्चों, यही इसके लिए आंसर होगा। अगर ऑप्शन से यहाँ पर मैच कराऊं तो करेक्ट मैचिंग जो यहाँ के अंदर बच्चों मुझे मिल रहा है वो दिख रहा है option D. Okay, correct matching will be here option D. Okay बच्चों, this is the solution for the question number 5। Now let's enjoy question number next. Now we have question number 6। देखें बच्चों, यहाँ कहा गया the pulley and the string shown in the figure are smooth and of negligible mass. मतलब पुली को आप नेग्लिजिबल मास का मान लीजिए और स्ट्रिंग को भी यहाँ नेग्लिजिबल मास का मान लीजिए, मतलब आइडियल सिस्टम है। फिर पूछा गया for the system to be in equilibrium the angle theta क्या होगा। बच्चों यहाँ पर ये पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम हो उसके लिए एंगल थीटा की वैल्यू क्या होगी। थीटा यहाँ पर दिया गया है, दोनों साइड से सिमेट्री बन रही है। यम मास यहाँ हैंग हो रहा है, यम मास यहाँ, दो पुलीज लगे हुए हैं और यहाँ फ्रिक्शनलेस है और जो है बच्चों मासलेस स्ट्रिंग है। बच्चों यहाँ के अंदर क्या होगा, इसका जो वेट होगा small M into G downward, इसका weight small M into G downward और इसका वेट स्क्वायर रूट के अंदर two M into G downward. ऐसा होने पे इस स्ट्रिंग के अंदर टेंशन डेवलप होगा। बच्चों यहाँ पर इसके अंदर भी टेंशन डेवलप होगा, टेंशन के बराबर फोर्स यहाँ एम पर, टेंशन के बराबर फोर्स यहाँ एम पर। अच्छा एक बात, टेंशन फोर्स को मैं यहाँ और यहाँ के केस में सेम मान रहा हूँ क्योंकि दोनों साइड बिल्कुल सिमेट्री है। जैसे इधर लेंथ है वैसा ही लेंथ इधर है, जैसा इधर स्ट्रिंग लगा वैसा इधर है, जितना एंगल यहाँ है उतना एंगल यहाँ है। बच्चों जो मास यहाँ हैंग हो रहा वही मास यहाँ हैंग हो रहा, तो एवरीथिंग is same. तो जो कंडीशन एक साइड का होगा वही अगले साइड का भी होगा, ठीक है। तो बच्चों यहाँ के अंदर क्या हो जाएगा, capital T equal to M G, capital T equal to M G. ये अगर इक्विलिब्रियम है तो बैलेंसिंग कंडीशन में कैपिटल टी की वैल्यू एम जी के बराबर होगा। अच्छा यही टेंशन फोर्स बच्चों यहाँ पर ट्रांसमिट होकर आएगा और इसी टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स यहाँ ये वाले मास पे जो मिडिल मास है इसके ऊपर ऐसे लग रहा होगा, टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स, यहाँ से यहाँ तक का टेंशन एक ही और यहाँ से यहाँ तक का टेंशन एक ही, उतने ही टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स ऐसे लग रहा होगा ऐसे। तो बच्चों यहाँ पे मैं क्या देख रहा हूँ, एक सिंपल सी बात मुझे जो दिख रही है, ये मेरे पास हो गया जो मिडिल मास है जिसके ऊपर हमें यहाँ निकालना है कि ये थीटा की वैल्यू क्या होगी। बच्चों यहाँ के अंदर इसका जो वेट है स्क्वायर रूट के अंदर 2 times of small M into G ऐसे, ये वर्टिकल लाइन हो गया, ये बच्चों वर्टिकल लाइन हो गया। एक टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स ऐसे लगा और एक टेंशन फोर्स के बराबर फोर्स ऐसे लगा। यहाँ पर जो एंगल है थीटा, वही एंगल यहाँ पर है थीटा। तो बच्चों एक टेंशन इधर वाले टेंशन फोर्स के बराबर जो फोर्स बॉडी पर लगा, इसका कंपोनेंट यहाँ आएँगे T cos theta, T cos theta. तो यहाँ पर बच्चों इस वर्टिकल डायरेक्शन के अलांग नेट फोर्स की वैल्यू मेरे पास हो जाएगी T cos theta, T cos theta एक साथ लिख दें तो ये हो जाएगा two T cos theta. Okay बच्चों, यहाँ रहा बाकी हॉरिजेंटल कंपोनेंट, ये हो जाएगा T sine theta, T sine theta. तो इसको लिखने की जरूरत नहीं, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। और यहाँ वर्टिकल में इक्विलिब्रियम, वर्टिकल हॉरिजेंटल दोनों में इक्विलिब्रियम है, तो this force equal to this, ये तो कैंसिल हो गया, मैं लिख ही नहीं रहा हूँ T sine theta, T sine theta, वो तो दिख ही रहा है, कैंसिल हो गया। इसे भी कैंसिल होना चाहिए, T two T cos theta should be equal to square root के अंदर two times of M G. Equilibrium का अगर बच्चों कंडीशन है तो ऐसे कंडीशन में two T cos theta this should be equal to square root के अंदर two times of small m into g, and capital T will be here, capital T will be here, small m into g. मेरे प्यारे बच्चों ये हो जाएगा टू और यहाँ हो जाएगा small m into g into cos theta, this will be equal to square root में two times of m g. Okay, m g will be cancelled from m g and we will get here cos theta, cos theta this will be equal to one by square root two. Solve करेंगे, स्क्वायर रूट टू बाई टू मतलब one by square root two. If cos theta equal to 1 by square root 2, then it is clearly can be seen here theta will be how much, 45 degree. तो बच्चों यहाँ थीटा की वैल्यू 45 डिग्री आने वाला है। इस तरह से अगर ऑप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बच्चों करेक्ट चॉइस जो यहाँ के लिए होगा वो हो जाएगा option C. Okay, correct choice that we will consider here, this will be option C. Okay बच्चों, this is the solution for the question number 6. Now let's enjoy question number next. Now one we have question number 7. देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 7 क्या है। यहाँ पे कहा गया है the which of the following is the correct order of forces. बच्चों नेचर में जो फोर्स सबसे वीक होता है, सबसे वीक, वो होता है ग्रेविटेशनल फोर्स। कौन सा फोर्स बच्चों? ग्रेविटेशनल फोर्स। ओके, जो फोर्स नेचर में सबसे वीक होता, वीकेस्ट फोर्स कह लीजिए, वहां पर बच्चों वो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। और जो स्ट्रांगेस्ट फोर्स होता है वो होता है न्यूक्लियर फोर्स।
न्यूक्लियर फोर्स। यहाँ पर बच्चों बीच में जो फोर्स आता है इन दोनों के बीच में वो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स, कौन उसमें ज़्यादा कौन कम, डिपेंड ऑन कंडीशन, कोई ना बहुत ज़्यादा होता ना बहुत कम होता है। तो यहाँ पर बच्चों उसको एक साथ मिला के कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियर फोर्स है इसमें दो होते हैं, एक होता है स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स, एक होता है वीक न्यूक्लियर फोर्स। जनरली हम न्यूक्लियर फोर्स की जब हम बात करते हैं तो जनरली हमारे दिमाग में आता है न्यूक्लियंस को बांधे रखने वाला फोर्स, यानी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को कंबाइन करने वाला, बांध के रखने वाला फोर्स, जो कि स्ट्रांग स्ट्रांगेस्ट होता है नेचर में, सबसे ज़्यादा बच्चों इसकी वैल्यू होती है, जितनी फोर्सेज हम जानते हैं उसमें सबसे स्ट्रांग फोर्स होता है। तो न्यूक्लियर फोर्स में एक होता है स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स, जिसको कभी-कभी केवल स्ट्रांग फोर्स कह दिया जाता है, और एक होता है weak nuclear force. Weak nuclear force जैसे पॉजिट्रॉन के बीच में लग रहा है, न्यूक्लियस के अंदर पॉजिट्रॉन क्रिएट हुआ, तुरंत बाहर निकल गया पॉजिटिव बीटा पार्टिकल के रूप में। न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन बना किसी वजह से बच्चों तुरंत बाहर निकल गया, तो इनको बांधे रखने वाला जो फोर्स होता है बड़ा वीक होता है और उसको वीक न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं। जनरली उसे वीक फोर्स ही बोल देते हैं, वीक फोर्स। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर इनका जो ऑर्डर होता है, स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स सबसे ज़्यादा हो गया, फिर यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, फिर वीक न्यूक्लियर फोर्स होता है, फिर ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। यही ऑर्डर यहाँ के अंदर एग्जिस्ट करता है। तो ऑप्शन में अगर जाएं तो सबसे छोटा ग्रेविटेशनल, सबसे बड़ा स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी कह सकते थे बच्चों। यहाँ फिलहाल ऑप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से करेक्ट ऑप्शन जो जा रहा है वो होगा option B. Okay, correct choice that we will consider in this particular question, this will be option B. Okay बच्चों, this is the solution for the question number 7. Now let's enjoy question number next number 8.
Question 1.
Question number 8 says one end of a massless rope which passes over a massless and frictionless pulley P is tied to a hook C while the other end is free. Okay. The maximum tension that the rope can bear is 360 Newton. मतलब 360 न्यूटन से एक न्यूटन भी अगर ज़्यादा हुआ, 0.1 न्यूटन भी अगर ज़्यादा हुआ तो स्ट्रिंग ब्रेक कर जाएगा, टूट जाएगा। उसका स्ट्रेंथ जो सहने की क्षमता हो 360 न्यूटन तक ही है। ओके, फिर हमसे कहा गया with what value of minimum safe acceleration can a monkey of 60 kilogram move down on the rope. बच्चों देखो क्वेश्चन नंबर मैं बात कर रहा हूं बच्चों, this is question number 8 and we are going to find out the solution of this question. बच्चों यहाँ पर एक बहुत सामान्य सी बात कही गई है, एक इस तरह से कोई पोल बना हुआ है ऐसे, यहाँ ग्राउंड होगा, यहाँ पर इसके टॉप पे ऐसे करके एक पुली लगी हुई है, एक पुली बच्चों यहाँ पर ऐसे लगी हुई है ऐसे, ओके। यहाँ से इस पुली के सहारे एक स्ट्रिंग क्रॉसओवर हो रहा है जो कि यहाँ ले जा करके एक पेग से ऐसे बांध दिया गया है, ठीक है बच्चों। फिर दूसरा एंड इसका कह रहा फ्री है, दूसरा एंड जो फ्री है इसके ऊपर एक मंकी है जो कि इसके ऊपर बच्चों आ, नीचे की ओर उतर रहा है, या जो भी होगा सिचुएशन अभी बता रहे हैं। यहाँ पर ये जो मंकी है ऐसे इसके ऊपर बच्चों है, ऐसे इसको पकड़कर नीचे उतरने की बात कही गई है। सवाल ये है कि ये जो मैक्सिमम टेंशन ये स्ट्रिंग सह सकता है बिना ब्रेक हुए ये रह सकता है, वो है 360 न्यूटन, ओके। अगर बच्चों मैं क्या करूं, यहां पर टी मैक्स की वैल्यू that is 360 newton. मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं इस मंकी के वेट को देखूं कि मंकी का वेट कितना होगा, एम इंटू जी के बराबर होगा। एम की वैल्यू, मंकी का जो मास दिया गया बच्चों this is this is 60 kilogram, यहां पर 60 इंटू जी की वैल्यू चलो 10 ले लेता हूं तो ये हो गया 600 न्यूटन। अगर मंकी कुछ ना करे पकड़कर लटक भी जाए तो ये रस्सी टूट जाएगा, क्योंकि रस्सी की क्षमता जो है, स्ट्रिंग की जो क्षमता है टेंशन को सह पाने की, वह है 360 न्यूटन और इसका स्वयं का वेट 600 न्यूटन है। अगर ये इसके ऊपर मात्र ऐसे पकड़कर लटक जाए और चले ना तो अपने आप ये स्ट्रिंग ब्रेक कर जाएगा, क्योंकि 600 न्यूटन 360 से कहीं ज़्यादा हो गया। समझ में आ रहा बच्चों? अब क्या होगा, अगर सेफ बनाना है तो यहाँ टेंशन की वैल्यू कम करनी पड़ेगी कि टेंशन फोर्स स्ट्रिंग में कम डेवलप हो। तो बच्चों यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए ये जो मंकी है जो इसके ऊपर बच्चों यूं क्लाइंब कर रहा होगा, देखिए ये रस्सी को नीचे खींच रहा होगा तो रस्सी इसे ऊपर की ओर फोर्स का, मान लो यहाँ ग्रिप ये लगाया है तो यहाँ पर बच्चों इसने क्या किया, इसको रस्सी को नीचे खींचा तो रस्सी ने इसको ऊपर की ओर रिएक्शन फोर्स लगा दिया जो कि टेंशन फोर्स के बराबर होगा। ठीक है बच्चों, और इसका स्वयं का मंकी का जो वेट होगा एम जी डाउनवर्ड काम कर रहा है। अगर ये नीचे की ओर एक्सीलेटेड मोशन करे तो इसके लिए अगर मैं इक्वेशन बनाऊंगा बच्चों, ऐसा क्वेश्चन आप कर चुके हो, इसके लिए अगर मैं इक्वेशन बनाऊंगा F net equal to M A, F net का मतलब हो जाएगा डाउनवर्ड मोशन की बात हुई है तो ये हो जाएगा एम जी, यहाँ पर बच्चों एम जी, इसको स्मॉल एम मैंने माना है, यहाँ स्मॉल एम लिख देता हूँ, M G minus of tension force के बराबर फोर्स मंकी पर अपवर्ड है equal to M into A. मेरे प्यारे बच्चों अब होगा क्या, टी की जो वैल्यू यहाँ रिक्वायर्ड होगी वो हो जाएगी एम जी माइनस ए। देखिए टी की वैल्यू घट गई, यहाँ पर बच्चों ए की वैल्यू जितनी कम होगी, ध्यान से देखिए जी माइनस ए, तो ए की वैल्यू जितनी कम होगी ये माइनस जी माइनस ए उतना ही ज़्यादा होगा और टी मैक्स उतना ही ज़्यादा आएगा। तो बच्चों यहाँ पर अगर मैं टी मैक्स लिख रहा हूँ तो यहाँ पर जी ए की कौन सी वैल्यू होगी, मिनिमम वैल्यू होगी, ठीक है। अगर ए की वैल्यू मैं मिनिमम रखूंगा तो टी की वैल्यू मैक्सिमम आएगी, और maximum tension that string can bear this is 360 newton. Monkey having mass equal to sixty G, uh, sixty kilogram and, uh, G की वैल्यू 10 ले लेता हूं बच्चों, माइनस ए की मिनिमम वैल्यू। मेरे प्यारे बच्चों इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, इसको कट करेंगे बच्चों, 6 बार जाएगा, 6 आ गया यहाँ पर। तो क्या बना इक्वेशन, इक्वेशन बना 6 इक्वल टू 10 माइनस ऑफ ये मीन, यानी कि ये की मिनिमम वैल्यू जिससे मंकी डाउनवर्ड आ रहा होगा 10 माइनस 6, यानी कि कितना आ गया बच्चों, 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। एक्सीलरेशन की मिनिमम वैल्यू ये बच्चों हो जाएगा मेरे पास कितना, ये हो जाएगा 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, देखो अगर इससे ज़्यादा एक्सीलरेशन से ये नीचे की तरफ जाए, ज़्यादा एक्सीलरेशन से जाएगा, जितना ए की वैल्यू ज़्यादा होगा टी की वैल्यू उतना कम आएगा, तो अच्छी बात होगी। लेकिन यहाँ पर अगर इतने एक्सीलरेशन से कम एक्सीलरेशन से, मान लो टी, 4 के बजाय 3 से गया, तो टी की वैल्यू टी मैक्स से ज़्यादा आ जाएगी और टी मैक्स से ज़्यादा उत्साह नहीं पाएगा, इसलिए रस्सी टूट जाएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ के अंदर तो करेक्ट आंसर जो हमारे पास हुआ वो हो गया 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और ऑप्शन इस तरह से हो गया बच्चों option C. Okay, correct choice that we will consider here, this will be option C. Okay बच्चों, चलते हैं अगले question number 9।
We have question पे।
Question number 9 says when force F1, F2, F3 are acting on a particle of mass small m such that F2 and F3 are mutually perpendicular, then the particle remain stationary. मेरे प्यारे बच्चों, कोई पार्टिकल है, कोई बॉडी है, सपोज करिए कोई बॉडी है, इसके ऊपर बच्चों तीन फोर्स लग रहे हैं, कौन-कौन से, F1, F2, F3, और F2, F3 का रहा एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। जैसे मान लो मैं इसको F2 लिख दूं और यहाँ पर बच्चों F3 इसके ऊपर मैं ऐसे लगा दूं F3, ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं और तीनों फोर्स के लगने से बॉडी इक्विलिब्रियम में है। तो बच्चों यहाँ पर तीसरा फोर्स हमारे पास ऐसे कहीं रहा होगा, देखो ये F2 और F3 का रिजल्टेंट आ गया। तीसरा फोर्स इस प्रकार से होगा कि F2 और F3 के रिजल्टेंट को कैंसिल आउट कर दे, मतलब थर्ड फोर्स जो होगा, थर्ड फोर्स जो होगा बच्चों, वो थर्ड फोर्स हमारा F2 और F3 के रिजल्टेंट के मैग्नीट्यूड के बराबर होगा और डायरेक्शन में अपोजिट होगा। समझ में आ रहा है?
बच्चों ये तीनों फोर्स मिल करके सिग्मा एफ की वैल्यू जीरो ला रहे हैं क्योंकि बॉडी पार्टिकल इक्विलिब्रियम में है। ओके, यहाँ पर कहा गया है, अ, if the force F one is now removed then acceleration of the particle is. बच्चों एफ वन को अगर हटा दिया जाए तो क्या होगा? एफ वन को अगर हटा दोगे, मान लिया, मान लिया, मा-, ये एफ थ्री नहीं एफ वन रहेगा, एफ वन को अगर बच्चों आप हटा दोगे तो यहाँ पर क्या होगा, एफ वन को हटा देने से इन दोनों का रिजल्टेंट बचेगा। बच्चों ये सिग्मा एफ हो गया ना, मान लो मैं एफ वन को हटा दूं तो एफ वन को हटा दूंगा तो बचेगा एफ टू और यहाँ पर बच्चों क्या बचेगा एफ थ्री, एफ थ्री, और इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा सिग्मा एफ ऐसे आ गया। तो बच्चों यहाँ पर नेट फोर्स हमारे पास सिग्मा एफ के बराबर होगा और यही सिग्मा एफ ये किसके बराबर था, एफ वन के मैग्नीट्यूड के बराबर था। समझ में आ रहा बच्चों, ये जो सिग्मा एफ है इसका मैग्नीट्यूड एफ वन के मैग्नीट्यूड के बराबर था। अभी मैंने बताया कि अगर बॉडी को इक्विलिब्रियम में लाना तो एफ टू और एफ थ्री का जो यहाँ रिजल्टेंट है उसका मैग्नीट्यूड एफ वन के मैग्नीट्यूड के सिमिलर हो और एफ वन की direction resultant force F two और एफ थ्री का जो रिजल्टेंट है उसके अपोजिट हो। तो बच्चों मैग्नीट्यूड में दोनों क्या हैं, सेम है। अब अगर मैं यहाँ पर इसके ऊपर बच्चों एक्सीलरेशन पूछूं क्या होगा, तो एक्सीलरेशन की वैल्यू हो जाएगी net force divided by mass. Net force को बच्चों मैं लिख सकता हूं F one plus F two vector F one plus, अ, माफ करिएगा vector F two plus vector F three का मैग्नीट्यूड डिवाइडेड बाई मास, और F two plus F three का मैग्नीट्यूड मतलब बच्चों सिग्मा एफ की वैल्यू हमारा एफ वन के मैग्नीट्यूड के बराबर होगा, तो यही इक्वल टू हो जाएगा F one divided by M. Option में देखते हैं, यहाँ पर बच्चों एफ वन बाई एम हमारा पहला ऑप्शन है, यही यहाँ पर करेक्ट चॉइस होगा। ओके, तो यहाँ के लिए करेक्ट चॉइस जो हम लोग बच्चों कंसीडर करेंगे वो हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक, चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन पे। Now we have question number 10। देखें बच्चों, एंजॉय करें। यहाँ पे कहा गया a spring balance is attach to the ceiling of a lift. Okay, a man hangs his bag on the spring and the spring reads 49 newton when the lift is stationary. बच्चों यहाँ पर ये रहा लिफ्ट। ओके, जब ये लिफ्ट रेस्ट में होता है, इसके सीलिंग से एक स्प्रिंग बैलेंस लटका हुआ है और उसके ऊपर कोई वेट ऐसे लटकाया गया है। ऑब्वियस सी बात है बच्चों, एम जी नीचे की ओर, एफ एस ऊपर की ओर, स्प्रिंग बैलेंस की जो रीडिंग आएगी जब स्टेशनरी कंडीशन में लिफ्ट होगा तो बच्चों यहाँ इक्विलिब्रियम आएगा। इक्विलिब्रियम जब आएगा तो यहाँ पर एम जी इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ एस, ऐसे हो गए। मेरे प्यारे बच्चों रीडिंग जो अभी आएगी वो एम जी के बराबर या यूँ कह लीजिए एफ एस के बराबर आएगा और एफ एस ही यहाँ एम जी के इक्वल होगा। ओके, और बच्चों यहाँ के अंदर जो कि दिया गया 49 newton, okay this is 49 newton. मेरे प्यारे बच्चों अगेन क्वेश्चन सेज here, क्या कह रहा है, if the lift moves downward with acceleration 5 metre per second square, now lift is moving downward. अभी तक जो लिफ्ट रेस्ट में था वो लिफ्ट अब चलने लगा डाउनवर्ड, वो भी एक्सीलरेशन से। बच्चों यहाँ के अंदर पहले एक काम कर लेते हैं, इसकी जरूरत पड़ेगी, एम इंटू जी, जी की वैल्यू 9.8 रख लेते हैं इक्वल टू 49। इसका मतलब जो मास ये लटक रहा है एम, इसकी वैल्यू जो यहाँ के अंदर आएगी बच्चों 49 डिवाइडेड बाई 9.8, ठीक है, 9.8। और बच्चों इसको आप सॉल्व करोगे, सॉल्व करोगे तो यहाँ के अंदर जो आपको आंसर मिलेगा वो मिलेगा 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। इसका आंसर मिलेगा five metre, uh, sorry, sorry, five kilogram, five kilogram. इसका आंसर बच्चों आपको मिलेगा फाइव के जी। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आगे हमसे अगले केस में कहा गया कि अगर यही लिफ्ट डाउनवर्ड एक्सीलरेशन से चलने लगे तो क्या होगा। यहाँ पर पहले केस में तो ये रेस्ट में था, दूसरे केस में बच्चों सेकंड केस में ये डाउनवर्ड चलने लग गया। तो अब यहाँ पर रूल अगर लगाओगे, रीडिंग पहले केस में, रीडिंग दूसरे केस में, इस बार जो रीडिंग आएगा, स्प्रिंग हमेशा स्प्रिंग फोर्स को रीड करता है। स्प्रिंग फोर्स जैसे रस्सी में टेंशन फोर्स आता था वैसे स्प्रिंग फोर्स, स्प्रिंग फोर्स की जो नई वैल्यू होगी वो हो जाएगी बच्चों एम जी माइनस ये, ठीक। एम की वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हो जो कि 5 है, जी की वैल्यू 9.8 आप ले रहे हो, माइनस ए की वैल्यू कितनी है बच्चों 5। सॉल्व करके आंसर निकालना है तो बच्चों यहाँ पर जो नई रीडिंग आएगी उसकी वैल्यू मुझे जो मिलेगा वो हो जाएगा 5 मल्टीप्लाइड बाई कितना आ जाएगा बच्चों 4.8, आ, 4.8 यही आएगा ना। इसको आप सॉल्व करोगे बच्चों इसका आंसर मिलेगा 24, 24 न्यूटन, यही रीडिंग होगा। ऑप्शन से अगर बच्चों यहाँ मैच कराएँ तो करेक्ट मैचिंग जो यहाँ के अंदर मुझे दिख रहा है वो हो जाएगा option B. Okay, correct matching that we will get here, this will be option B. Okay बच्चों, Now we have question number 11, ग्यारहवां प्रश्न आप लोग देखो बच्चों, कहा गया three forces starts acting simultaneously on a particle moving with velocity v. Okay, the forces are represented in magnitude and direction by the three sides of a triangle ABC as shown. The particle is now move with velocity. बच्चों यहाँ पर कोई पार्टिकल की बात कर रहा, कह रहा वो कांस्टेंट वेलोसिटी से कहीं जा रहा था। ओके, यहाँ पे बच्चों क्या होगा कि कह रहा अचानक ही इस पार्टिकल के ऊपर फोर्स लगने शुरू हुए और फोर्स इस तरह से लग रहे हैं कि उसको एक ट्राइंगल के ऊपर व्यवस्थित किया जा सकता है, ट्राइंगल के ऊपर अरेंज किया जा सकता है। ऐसे एक ट्राइंगल बना हुआ है, यहाँ फोर्स को ऐसे दिखाया गया बच्चों, somewhat like this, somewhat like this. अब मैं क्या देख रहा हूँ, यहाँ एक साइक्लिक पैटर्न बन रहा है। अगर कई सारे वेक्टर मिलकर एक साइक्लिक पैटर्न बनाएं, यहाँ पर देखिए आप ऐसे करते चले जाए, कहीं कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो ऐसे केस में बच्चों क्या होता है, इक्विलिब्रियम ऑफ फोर्सेज में मैंने बताया था, इन तीनों का जो रिजल्टेंट यहाँ के अंदर आएगा वो ज़ीरो होगा, और बॉडी जो ऑलरेडी मोशन में था उसके ऊपर ऐसा फोर्स लगा, कई फोर्स लगे, लेकिन सबका रिजल्टेंट क्या है, ज़ीरो। तो अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स ज़ीरो है और बॉडी ऑलरेडी मोशन में था, तो बच्चों उसी मोशन को कंटिन्यू रखेगा, मतलब उसकी वेलोसिटी ज्यों की त्यों बनी रहेगी, ना तो डायरेक्शन चेंज होगा ना ही मैग्नीट्यूड। तो ऑप्शन में अगर जाएं, पहला का रिमेन्स अनचेंज, पहला ही सही हो गया बच्चों, ठीक है। यहाँ के अंदर करेक्ट चॉइस जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ ऑप्शन ये हमारा करेक्ट चॉइस हो गया, ठीक है बच्चों। This is the solution for the question number 11th. Now let's enjoy question number next one.